Hello students, welcome to S class. आज की क्लास में हम लोग जानेंगे class 9 chapter 8 motion से अपने रिमेनिंग 1 मार्क्स के importantquestions को। अगर आप जानना चाहते हैं और ऐसे ही 5 मार्क्स के क्वेश्चन और 3 मार्क्स के क्वेश्चन, तो आप इस वीडियो को लाइक करके कमेंट ज़रूर करिएगा। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं अपने पहले क्वेश्चन से। इसमें पहला क्वेश्चन क्या दे रखा है, what indicates the motion of the earth. ऐसी कौन सी चीज़ है जो हमें क्या इंडिकेट करती है कि motion कैसे हो रहा है अर्थ में। तो आप देखते होंगे रोज अपने रोज डेली लाइफ में कि डे और नाइट हो रहा है। वो डे और नाइट कैसे हो रहा है, क्योंकि हमारे सामने क्या रहता है, सन रहता है, और जो हमारी अर्थ है वो क्या करती है, रोटेट करती है। तो रोटेशन में क्या होता है, motion परफॉर्म होता है। तो उस motion में क्या होता है, डे और नाइट परफॉर्म करता है। जिस डे और नाइट से हमें क्या पता चलता है कि जो हमारी अर्थ है वो क्या कर रही है, motion परफॉर्म कर रही है। तो हम लोग इसमें क्या लिख सकते हैं कि द फिनोमिना, इसमें हम लोग लिख सकते हैं the phenomena, the phenomena, the phenomenon like day and night, like day and night indicates, indicates, indicates the motion, indicates the motion of the earth. Clear, the motion of the earth. इसके बाद हम, हमारा सेकंड क्वेश्चन क्या है, व्हाट इज यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन। मैं आपको बता देना चाहता हूँ ये हमारा क्या है, सेकंड पार्ट है फर्स्ट 1 मार्क्स के importantquestion का। तो जो बच्चे अगर इस वीडियो पे पहली बार आए हैं तो वो हमारा क्या फर्स्ट पार्ट देख सकते हैं। तो फर्स्ट पार्ट आपको कहाँ पर मिल जाएगा, आई बटन में ऊपर या फिर वीडियो के एंड में। ये कौन सा है, हमारा सेकंड पार्ट है। सॉरी मैंने इसको फर्स्ट बोल दिया, ये हमारा क्या है, सेकंड पार्ट। तो इसमें क्वेश्चन क्या रख, पूछ रखा है कि what is uniform acceleration. Uniform acceleration हमें बताना है कि यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन क्या होता है। तो आप देखेंगे कि एक्सेलरेशन ऑफ एन ऑब्जेक्ट, जब किसी ऑब्जेक्ट से क्या होता है, acceleration is said to be uniform. जब वो क्या कहा जा, कहा जाता है, यूनिफॉर्म कहा जाता है, तो उस केस में क्या होता है कि इफ इट ट्रेवल्स, जो ऑब्जेक्ट है वो क्या करता है, ट्रेवल्स करता है इन ए स्ट्रेट लाइन। जब वो किस में ट्रेवल करता है, in a straight line, and it's जो उसकी वेलोसिटी है, जो उसकी वेलोसिटी यानी कि जो उसकी स्पीड है, या फिर कह सकते हैं जो उसकी वेलोसिटी, वेलोसिटी और स्पीड में डिफरेंस होता है। तो यहाँ पर हम लोग क्या रखेंगे, वेलोसिटी रखेंगे, स्पीड यहाँ पर नहीं रखी जाएगी। तो उसकी स्पीड क्या होती है, इंक्रीज करती है या फिर क्या करती है, डिक्रीज बाई इक्वल अमाउंट। किसमें, equal amount in equal interval of time. किसमें, in by equal amount of equal interval of time. तो ये क्या कहलाता है हमारा यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन। जब इसमें क्या रहे, equal amount of in equal interval of time रहे। अगर इसी चीज को चेंज कर दिया जाए, उससे पहले मैं आपको बताऊं, चेंज करने से पहले इसका एग्जाम्पल क्या होगा।
एग्जाम्पल यहीं पे नहीं दे रखा है। एग्जाम्पल इसका क्या हो जाएगा, जो हमारी फ्रीली, फ्रीली फॉलिंग बॉडी है, फ्रीली फॉलिंग बॉडी, ये क्या हो जाएगा, इसका एग्जाम्पल हो सकता है। और भी इसके कई एग्जाम्पल हो सकते हैं, जैसे कोई भी बॉडी किसी भी बिल्डिंग से गिराई जा रही है या फिर कोई ऑब्जेक्ट बिल्डिंग से गिराया जा रहा है तो वो कैसे आ रहा है, कांस्टेंट स्पीड से आ रहा है, यानी कि equal amount in equal interval of time, उसमें क्या हो जाएगा हमारा यूनिफॉर्म एसेलरेशन हो जाएगा। और इसी में क्वेश्चन और बनता है हमारा कि नॉन यूनिफॉर्म एसेलरेशन क्या होता है। तो सिंपली सारी डेफिनेशन आपकी यही रहेगी, इसमें चेंज कितना आएगा, चेंज यही आएगा कि जी आपका क्या हो जाएगा, acceleration of an object is said to be uniform, it is travel in a straight line and its velocity increases और डिक्रीजेज बाई, यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा अनइक्वल हो जाएगा, कि क्या हो जाएगा हमारा अनइक्वल हो जाएगा। और ये किस केस में होगा हमारा, नॉन यूनिफॉर्म के केस में होगा। किस केस में होगा, नॉन यूनिफॉर्म के केस में। यहाँ पर क्या वैल्यू हो जाएगी, unequal, unequal amount in equal interval of time. अब इसका एग्जाम्पल क्या हो सकता है, जैसे कोई कार सड़क पर चल रही है, कैसे, इन्हें स्ट्रेट लाइन में चल रही है और वो क्या हो रही है, कभी अपनी स्पीड तेज कर रही है, कभी अपनी स्पीड स्लो कर रही है, तो वहां पर क्या हो रहा है, unequal amount, unequal amount apply हो रहा है पर in equal interval of time, तो वहां पर क्या परफॉर्म होता है हमारा, नॉन यूनिफॉर्म motion अप्लाई होता है। इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो चलिए आगे के importantquestions को देख लेते हैं। इसमें सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, from the given velocity time graph it can be inferred that the object is. देखिए वीटी का मतलब आपको पता रहना चाहिए कि इस, किसकी बात हो रही है यहाँ पे, वेलोसिटी टाइम की बात हो रही है। नहीं तो अगर आपको ध्यान में नहीं रहेगा तो आप सोचने लग जाएंगे कि वी और टी यहाँ पर क्या इंडिकेट कर रहा है, इस तरीके से कौन सा ग्राफ बताने की कोशिश कर रहा है। तो आप पढ़े रहेंगे तो आपको मालूम रहेगा कि वीटी का मतलब है वेलोसिटी टाइम ग्राफ की बात यहाँ पर हो रही है। क्लियर। अब इसमें क्या पूछा है, from the given velocity time graph it can be inferred that the object is, यानी कि इस ग्राफ के मुताबिक आप ये बताइए कि इसमें ऑब्जेक्ट का क्या परफॉर्म कर रहा है, ऑब्जेक्ट क्या परफॉर्म कर रहा है। तो उसके लिए हम, हमारे पास कितने चार ऑप्शंस दे रखे हैं। जैसे कि अगर आपसे एमसीक्यू क्वेश्चन पूछा जाता है तो उसमें से इस क्वेश्चन को भी पूछा जा सकता है, चांसेस हैं इसके। तो इसमें पहला ऑप्शन क्या रखा है, इन ए यूनिफॉर्म motion. क्या इस, अ, ग्राफ को आप देख के बता सकते हैं कि जो ऑब्जेक्ट है उसमें क्या यूनिफॉर्म motion हो रहा है, या फिर जो ऑब्जेक्ट है वो किस में है, रेस्ट में है, या फिर जो ऑब्जेक्ट है उसमें क्या हो रहा है, नॉन यूनिफॉर्म motion हो रहा है, या फिर जो ऑब्जेक्ट है move with a uniform acceleration. तो मैं आपको बता दूं कि इसमें क्या हो रहा है हमारा, इसमें हो रहा है यूनिफॉर्म motion.
इसमें यूनिफॉर्म motion कैसे हो रहा है, क्योंकि आपने जान, आप जानते हैं कि यूनिफॉर्म motion के लिए क्या होता है, जब कोई भी, अ, ऑब्जेक्ट है वो कैसे रहे, कांस्टेंट फ्लो में रहे, यानी कि उसका एक्सेलरेशन क्या रहे, ज़ीरो रहे। जैसे लेट सपोज पॉइंट ए से स्टार्ट हुआ, पॉइंट बी से, इसमें जो ऑब्जेक्ट का जो एक्सेलरेशन था वो क्या हो गया, एकदम ज़ीरो। इसमें कोई भी आप देख रहे हैं कोई भी इंक्रीमेंट नहीं हुआ, स्ट्रेट पाथ में क्या करा, ट्रेवल किया, तो इसमें क्या हो गया हमारा, ये यूनिफॉर्म motion हो गया। रेस्ट की बात आती तो यहाँ पर जो हमारी वेलोसिटी है ये वेलोसिटी चेंज हो जाती, यहाँ पर क्या हो जाता हमारा डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट कुछ भी डिस्टेंस हो जाता है यहाँ पर, तो यहाँ पर क्या हो जाता एट रेस्ट पर, तो यहाँ पर ये केस परफॉर्म होता। दूसरा केस क्या था हमारा, non uniform motion. Non uniform motion आप लोग जानते हैं उसमें कैसा फॉर्म होता है, सर्कुलर पाथ परफॉर्म करता है, तो ये कैसा रहेगा, यूनिफॉर्म है, तो यहाँ से ये पॉइंट भी क्या हो जाएगा, ये दोनों पॉइंट क्या हो जाएंगे, गलत हो जाएंगे। फिर फोर्थ पॉइंट क्या आता है, moving with a uniform acceleration. Uniform acceleration के केस में ये जो ग्राफ है वो कुछ इस तरीके से बनेगा, कुछ इस तरीके से बनेगा। तो इसमें भी आप देखेंगे तो ये जो हमारा वेलोसिटी टाइम का ग्राफ है इसमें क्या हो रहा है, एक्सेलरेशन इंक्रीज हो रहा है। आप देख रहे हैं कोई भी ऑब्जेक्ट है पॉइंट ए से पॉइंट बी तक का जो ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है इसमें लगातार क्या हो रहा है, एक्सेलरेशन इंक्रीज कर रहा है, इंक्रीज वे में है। तो यहाँ पर भी आपको देखने में लगेगा कि यहाँ पर भी यूनिफॉर्म motion हो रहा है, बट वो किस में हो रहा है, uniform acceleration not in motion. तो यहाँ पर हमें क्या बताना है कि ये जो ग्राफ है ये क्या हमें शो कर रहा है, यूनिफॉर्म motion शो कर रहा है। क्लियर। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा है, what is the simplest type of motion. Simplest type of motion कौन सा होता है, आप दो motion जानते हैं, एक पहला motion हमारा कौन सा है, स्ट्रेट लाइन का motion, motion in a straight line. दूसरा क्या हमारा सर्कुलर motion. तो सर्कुलर motion में आप लोग जानते हैं कि उसमें क्या होता है, डायरेक्शन चेंज होते रहते हैं। डायरेक्शन कैसे होते रहते हैं, चेंज, कभी अप डाउन, कभी फॉरवर्ड, कभी बैकवर्ड। तो उस केस में कौन सा हमारा सबसे सिंपलेस्ट रहेगा, आपके दिमाग में वो आ गया होगा, वो कौन सा है हमारा motion in a straight line. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा motion, motion, uh, in, sorry इस लिख दिया मैंने, motion in a straight, motion in a straight line. ये कौन सा हमारा हो गया सबसे simplest type of motion. Clear. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको आप लाइक कर लीजिएगा।